नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने परिवार The Gyan Kumbh में। और ये है The Gyan Kumbh की ये स्पेशल सीरीज कक्षा परिचर्चा। आज का हमारा विषय है गणित। आज हम कक्षा 10 का गणित, उसका chapter 4 पढ़ेंगे और chapter 4 से संबंधित कॉन्सेप्ट्स को आज अपन क्लियर करेंगे। तो चलिए बिना किसी समय की बर्बादी के शुरू करते हैं आज की क्लास। तो आगे की क्लास के लिए हम आ गए हैं बोर्ड पर। आप भी अपने हाथों में नोटबुक और पेन लेकर एकदम तैयार हो जाइए ताकि यहाँ बताए हुए एक एक पॉइंट को आप लोग नोट करते हुए चलें। तो आगे बढ़ने से पहले ये याद कर लेते हैं कि पिछले वीडियो या कहें पिछली क्लास में अपन ने क्या क्या पढ़ा था। तो पिछली क्लास में हमने chapter 3 को कंप्लीट कर लिया था। यदि आपने वो वीडियोस नहीं देखे हैं तो जाके पहले उन वीडियोस को चेकआउट कर लीजिए ताकि ये वीडियो की कंटिन्यूटी आपकी बनी रहे। आज अपन फोर्थ चैप्टर को स्टार्ट करेंगे। फोर्थ चैप्टर के से रिलेटेड जितने भी कॉन्सेप्ट हैं उनको पढ़ लेंगे और 4.1 के कुछ शुरुआती सवाल भी करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास। तो फोर्थ चैप्टर में क्या-क्या है, क्या कॉन्सेप्ट है, क्या-क्या अपन को फेस करना है, ये सब जानने की शुरुआत हम करेंगे फोर्थ चैप्टर के नाम से। क्या नाम है फोर्थ चैप्टर का? देखिए वैसे सबको पता है लेकिन फिर भी अपन बोर्ड पर लिखेंगे। फोर्थ चैप्टर का नाम है क्वाड्रेटिक इक्वेशंस। हिंदी में कहें तो द्विघातीय समीकरण, ये इस चैप्टर का नाम है। ठीक है, जो हिंदी मीडियम वाले हैं वो समझ गए होंगे। यहाँ द्विघातीय समीकरण लिखा है। द्विघातीय मतलब द्वि मतलब दो, घातीय मतलब पावर का, यानी जिस समीकरण की पावर 2 होती है, मैक्सिमम पावर 2 होती है, उसको हम द्विघातीय समीकरण कहते हैं। ठीक है, इंग्लिश में अगर अपन इसको समझें तो जिसकी भी मैक्सिमम डिग्री 2 होगी, जिस भी पॉलिनोमियल, जिस भी इक्वेशन की, उसको हम क्वाड्रेटिक इक्वेशन कहेंगे। ये तो हमने एक बारी डेफिनेशन टाइप की समझ ली, लेकिन अब कई हो सक-, कई छात्रों को हो सकता है ये ना मालूम हो कि, अ, पॉलिनोमियल और इक्वेशन में क्या डिफरेंस है, क्या किसे इक्वेशन कहते हैं अपन, कोई सा पॉलिनोमियल इक्वेशन कब बनता है। तो देखो इसको समझने के लिए अपन को थोड़े से पीछे जाना पड़ेगा। कितने पीछे? सेकंड चैप्टर तक चलना पड़ेगा। सेकंड चैप्टर में हमने कुछ इस तरह के इक्वेशन पढ़े थे, x square plus two x plus one, इस तरह का कुछ अपन ने पढ़ रखा है, है ना। और इसी तरह का कुछ अपन यहाँ पढ़ेंगे। तो कैसा सर अगर ये पढ़ चुके और फिर से पढ़ना है तो फिर दोबारा दोबारा दो दो चैप्टर क्यों बनाए हैं? तो ये दोनों चैप्टर पॉलिनोमियल और इक्वेशन के डिफरेंस के कारण ही बनाए हैं। क्या डिफरेंस है दोनों में? देखो ये एक पॉलिनोमियल, बेशक एक पॉलिनोमियल है, सबको पता है, अपन ने पहले भी सॉल्व करा। ये पॉलिनोमियल है, तीन टर्म है इसमें, एक से ज्यादा है तो पॉलिनोमियल ही है।
ये इक्वेशन नहीं है। अगर किसी किसी को ये लग रहा है कि ये एक इक्वेशन है तो ये इक्वेशन नहीं है अभी, ये सिर्फ एक पॉलिनोमियल है। ये इक्वेशन कब बनेगा? ये इक्वेशन जब बनेगा जब इसमें ये आएगा, ये मतलब जीरो नहीं, ये मतलब ये इज इक्वल टू, है ना। किसी भी पॉलिनोमियल में जब इज इक्वल टू का साइन आ जाता है तो वो पॉलिनोमियल इक्वेशन भी कहलाने लगता है। मैंने कहा भी कहलाने लगता है, ध्यान रहे, किसी भी पॉलिनोमियल में जब इज इक्वल टू का साइन आ जाता है तब वो इक्वेशन भी कहलाने लगता है। मतलब ये पॉलिनोमियल तो रहेगा, अब इसे हम समीकरण भी कह सकते हैं या इक्वेशन भी कह सकते हैं, या जनरली हम इक्वेशन ही कहेंगे, ठीक है। ये बेसिक फर्क है पॉलिनोमियल में और इक्वेशन में, ठीक। यहां हम इसी तरह के इक्वेशंस पढ़ेंगे, उनको सॉल्व करने की अलग-अलग मेथड्स को पढ़ेंगे। और एक चीज जो ध्यान में रखने वाली बात है वो ये है कि थर्ड चैप्टर में हमने जो इक्वेशन पढ़ी थी वो लीनियर इक्वेशन थी और दो वेरिएबल में थी। अब जो फोर्थ चैप्टर में हम पढ़ेंगे, फोर्थ चैप्टर में हम क्वाड्रेटिक इक्वेशंस पढ़ेंगे, मतलब दो ही घाती जिनकी मैक्सिमम डिग्री कितनी होगी, टू होगी, और वन वेरिएबल में पढ़ेंगे, मतलब उनमें जो वेरिएबल पाया जाएगा वो एक ही प्रकार का होगा, जैसे x x x रहेगा, y y y रहेगा, z रहेगा, जो भी पॉलिनोमियल ये जो सॉरी जो भी वेरिएबल रहेगा वो एक ही प्रकार का रहेगा। ऐसा नहीं होगा कि x square plus two y plus z लिखा हो, ऐसा नहीं होगा। X square plus two x plus one हो सकता है, x square plus three x plus seven हो सकता है, यानी कि x ही रहेगा या y ही रहेगा या z ही रहेगा, तीनों साथ में नहीं होंगे, दोनों साथ में नहीं होंगे, एक ही प्रकार का वेरिएबल होगा। ऐसे ही हम इसमें पढ़ेंगे, ठीक है। इनको पढ़ेंगे, जांच करेंगे। पहले जो अपनी जो एक्सरसाइज आएगी 4.1, उसमें अपन ये जांच कर लेंगे पहले वाले में कि कुछ हमें अनसॉल्व्ड इक्वेशंस लिखी होंगी, उनको सॉल्व करके हम उनकी डिग्री चेक करनी पड़ेगी, और फिर डिग्री चेक करके ये बताना पड़ेगा कि वो क्वाड्रेटिक हैं या नहीं है। आगे चल के उसी 4.1 में हमें ये मालूम चलेगा कुछ इक्वेशन होंगी, कुछ परिस्थितियां होंगी, उनको सॉल्व करना होगा। मतलब जो कथन लिखे होते हैं ना स्टेटमेंट, वो स्टेटमेंट लिखे होंगे, उनको सॉल्व करके इक्वेशन में लेके आना होगा, फिर इक्वेशन में लाएंगे, फिर पता बात उनको हम मतलब इक्वेशन में फॉर्म करना है, सीधी बात ये, ठीक। अब ध्यान रहे, इनको सॉल्व करने की हमारे पास तीन विधियां होती हैं, ठीक है, जो आगे चल के हम पढ़ेंगे, नाम हम अभी बता देते हैं। सबसे पहली होती है फैक्टराइजेशन, हिंदी में कहें तो गुणनखंड, ये हम पहले भी पढ़ चुके हैं, है ना। दूसरी होती है कंप्लीटिंग स्क्वायर, या कहें पूर्ण वर्ग विधि, ठीक। और तीसरी होती है फॉर्मूला मेथड।
या हिंदी में कहें तो सूत्र विधि। इस तरह की इक्वेशन को सॉल्व करने के लिए हमारे पास ये तीन तरह की विधियाँ होती हैं, जिनको हम आगे कभी चल के पढ़ेंगे, लेकिन आज हम 4.1 को ही पढ़ेंगे और उनके सवालों के जरिए इस कॉन्सेप्ट को समझने की और अच्छे से कोशिश करेंगे। तो देखिए 4.1 का क्या कॉन्सेप्ट है, मतलब हमें उसमें क्या-क्या मिलेगा ये तो हमने जान लिया। अब वो सब हमें कैसे कैसे मिलेगा इसकी बारी है। तो इसकी शुरुआत होगी 4.1 से, ठीक है। 4.1 लीजिए, हमने डाल लिया। उसका सबसे पहला सवाल क्या है? उसका सबसे पहला सवाल है कि कुछ हमें पॉइंट्स दिए हुए हैं, उन पॉइंट्स में कुछ इक्वेशन लिखी हैं जो अनसॉल्व्ड हैं, पूरी तरह से सॉल्व नहीं है, जनरल फॉर्म में नहीं है। जनरल फॉर्म अपन ने पहले भी देख रखा है, A x square plus B x plus C is equal to zero. ये किसी क्वाड्रेटिक इक्वेशन का जनरल फॉर्म होता है, आइडियल फॉर्म होता है, या कहें स्टैंडर्ड फॉर्म होता है, जो आपको नाम देना है इसको दे दें, है ना, ये होता है। इसी फॉर्म में हमें उसको लेकर आना है। फिर ये चेक करना है कि वो क्वाड्रेटिक है या नहीं है। क्वाड्रेटिक कब? जब उसकी मैक्सिमम पावर 2 हो, ना 2 से कम ना 2 से ज़्यादा। 2 से ज़्यादा होगी तो वो क्यूबिक हो जाएगी, या और ज़्यादा हो जाएगी तो, लेकिन 2 होनी चाहिए, 2 से कम भी नहीं होनी चाहिए, 2 से ज़्यादा भी नहीं होनी चाहिए। सबसे पहला पॉइंट देखते हैं इसी क्षेत्र में अपन। पहला पॉइंट जो है वो है x प्लस वन का whole square is equal to two into x minus three. ये पहला पॉइंट लिखा है, देख सकते हैं अनसॉल्व है, है ना, दो तरह से x लिखा है, यहाँ पावर 2 है लेकिन काय काय पे बचेगी ये हमें नहीं पता, ठीक है। तो इसको सॉल्व करके हमें ये बताना होगा कि ये क्वाड्रेटिक है या नहीं है। अब देखिए सॉल्व करने की राह में सबसे पहला सिपाही ये है, इसको हमें सॉल्व करना है। देख सकते हैं ऊपर पावर 2 है, तो उसको दो तरीके से सॉल्व किया जा सकता है। कैसे? एक तो तरीका है आइडेंटिटी वाला, a प्लस बी का whole square is equal to A square plus two A B plus B square, ये आइडेंटिटी, ठीक है। और दूसरा तरीका x plus one into x plus one, यानी देखो पावर 2 है तो इंटू करके दो बार लिखा जा सकता है। आप ये अपना लें ये अपना लें, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, आंसर सेम ही आना, ठीक है। तो अभी मैं आइडेंटिटी अपना रहा हूँ, है ना, आइडेंटिटी हमारे सामने लिखी है, हम इसी के अकॉर्डिंग चलेंगे। यहाँ अगर अपन मिलान करें तो ए की जगह पे है x, बी की जगह पे है 1, ठीक है। तो ध्यान से करते हैं, x a 1 b। अब इस फॉर्म में तो ये पहले से है, हमें इस फॉर्म में लेके आना है, तो इधर से मिलाते चलो। ए स्क्वायर यानी कि x का स्क्वायर प्लस 2 है, आइडेंटिटी में ही है, इंटू ए, ए यानी x इंटू बी यानी 1 प्लस बी स्क्वायर यानी 1 का स्क्वायर बराबर। अब इस 2 का तो अपन सीधा सीधा मल्टीप्लाई कर ही सकते हैं, तो 2 इंटू एक्स टू एक्स, बीच का माइनस लगेगा, टू थ्री जस्ट सिक्स, ठीक है, यहां तक अपनी गाड़ी पहुंच गई, थोड़े आगे और पहुंचाएंगे। देखिए एक्स स्क्वायर के लिए सॉल्व करने के लिए कुछ दिख रहा है आपको, नहीं है ना, तो एक्स स्क्वायर वैसे का वैसा रहेगा, plus two into x into one, तो two into x two x और टू एक्स वन या टू एक्स सेम रहेगा, वन का स्क्वायर करेंगे वन ही रहेगा, बराबर टू एक्स माइनस का सिक्स। ठीक है, अब आप इन दोनों टर्म्स को उठा के इस तरफ लेके आइए, x square plus two x plus one, ये देखिए इसका साइन इसके आगे कुछ है नहीं है तो प्लस में ही है, यहाँ लेके आएंगे तो ये माइनस का टू एक्स, इसको यहाँ लाएंगे तो ये प्लस का सिक्स, माइनस का है, साइड बदलेगा घर बदलेगा तो ये प्लस का हो जाएगा, यहाँ बचेगा जीरो। ठीक है, देखिए अब एक्स स्क्वायर को सॉल्व करने के लिए है नहीं तो वही वही, यहाँ प्लस का टू एक्स माइनस का टू एक्स, तो ये एक दूसरे को फिनिश कर देंगे, या कहें कि टू एक्स में से टू एक्स घट जाएंगे। ठीक है, प्लस का वन प्लस का सिक्स दोनों जुड़ जाएंगे तो प्लस का सेवन is equal to zero. क्या ये एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन है? वेरिएबल की पावर देखो, वेरिएबल क्या है, एक्स है, वेरिएबल की मैक्सिमम पावर कितनी है, टू है, यानी कि ये एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन है। ठीक, हमें यही तो इसमें देखना था। ठीक, उम्मीद है आपको ये वाला सवाल अच्छे से समझ में आ गया होगा और 4.1 या कहें फोर्थ चैप्टर का क्या कॉन्सेप्ट है, क्या हमें मिलेगा, ये भी अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। अब आपको क्या करना है, आपको ये करना है कि 4.1 का मैंने एक पॉइंट यहाँ समझाया है, है ना, उसी बेसिस पे आप आगे के पॉइंट को सॉल्व करके चेक कर सकते हैं कि क्या वो क्वाड्रेटिक इक्वेशन है नहीं है। आ जाता है तो ठीक, नहीं आता तो आप कमेंट करके हमें बता ही सकते हैं। तो आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। यदि पसंद आई है तो इसे लाइक कर दीजिए और अपने अधिक से अधिक दोस्तों के साथ इसे शेयर कर दीजिए और ऐसे ही कंटेंट के लिए हमारे चैनल The Gyan Kumbh को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। धन्यवाद।